नमस्कार प्रबास्त को एकशेस एस्पी में आपका स्वागत है और आधा हम बनाएंगे श्टप्ड टोरी जो खानें बहुत दिए बख चेश्टी होती है और इसे बनाना भी विलकुल उसकी काम नहीं है सब्सक्राइब करें और वीडियो की तुरोल नोटिफिकेशन पाने के लिए बेलाइकर को जरूर दबाएं तो आईए इससे बाना शुरू करते हैं इससे बनाने लिए मैंने लिया है एक किलो तौरी मैंने तोरी को धो करके अचितरいき से साप करके और रख लिया है हमें मुलायम तौरी लेना है भूँत कड़ी ना हो जिसमें जाल पड़ी होती है वो तोरी हमें नहीं लेना है उसकी भर्वा तोरी अच्छी नहीं लगेगी और ओं मूम में चाल जो आता है तो खाने में अच्छा नहीं लगता है तो मैंने 1 किलो तोरी लेकर और इसे धोगर के रख लिया है और इसके निढ़्डाने के लिए जो मशाले मैणिस बन्या में। दएखे लेते हैं। एक हम राव मसाले माप एक चूह भम लिमारी पांडर एक चूह आ ज्रूरबॉय्ट कमच्व। सोजन साल यह बंसे यह बड़ाय। अगर लिंग आपको talking उसे मिल जाएगा। को एक हाला यह वाना के वाना प्लाण संतो है प्लाणर पाउडल में झालगा संते पर कなんだ चाकु लेंगे और इसे साइट से हम काट देंगे तो आप चाहें जिसे चाकु से छील सकते हैं इस तरीके से बहुत मोटा हमें नीच छीलना है क्योंकि तोरी की भी सबजी बनती है तो हलकी सी अगर इसका छील का रह जाता है तो कोई बात नहीं, खाने में टेश्टी लगता है कि पीलर की मदद से इसे मिषिए सकते हैं जैसे भी आपकी शुविदा हो आप तोरी को छील कर तयार कलीजिए इसी तरीके से सारी तोरी को हम छील लेते हैं, सारी तोरी को मैंने पील कर दिया है, अब इसे हम काट लेते हैं, मैंने इसे छिलका निकाल दिया है, इसके हम सब्जीवी बना सकते हैं, तो इसे हम साइड में रखते हैं, यह जो हमारे पास तोरी है, इसके हम दो से तीन टुकड कर लेते हैं सारी तोरी को मैंने काट लिया है अब इसे हमें बीच से कट कर लेना है इसके अंदर हमें मसाला भरना है इस तरीके से हमें काटना है इसे नीचे से जॉइंट रहे नीचे से अलग नहीं होना चाहिए बस बीच से हमें इसे कट कर लेना है नीचे तर इसी तरीके से परिपदी तोरी 要ोत और थे काट कर लिए हैं और उसका नर्धी मसाल्वा ड़िए दर कि अधर मसालेमितों पाउर पाउदर अलधी पाउडर, लाल मिज पाउडर, सॉंभ पाउडर अध्रक का और लेशुन का पाउडर इसे भी डाल देंगे, आमचुर पाउडर भी डालेंगे, हेंग भी डाल देंगे और इसके अंदर नमक डालेंगे, नमक हमें साधन सार डालना है, एक चमस नमक इसके अंदर हम डाल देंगे, और इसके अंदर थोड़ा सा तेल डाल इसे मीक्स करने के लिए एकसी दू चम्मस तेल इसके अंदर मिला लेंगे और इसे अची तरीके से मिला लेंगे मसाला हमारा अची तरीके से मिक्स हो चुका है इस समय इसे आप डेस्ट कर सकते हैं नमाक या मिर्च आप ओकाम या जादा लग रहा है उसे आप अपने हिसाब से एड्जेस कर सकते हैं तो ये मसाला हमारा बनकर त्यार हो गया है अब इसे हम तोरी के अंदर भरेंगे तो मैंने जो ये तोरी काट करके रखा है इसके अंदर हमें मसाले को डालना है में जितना आसाने से आजाए में शाप्त लेना है इस तरीके से आप उस्यतरीके आपने सारी तोर्य को बहरे करने करते हैं ंस सारी तोरी को मैंने भर त्यार कर लिया है इसे हम फ्राइए करते हैं प्राइ करने के लिए ने गैस पर कडाई रखी है और गैस को में नेवन कर दिया है अब हम कडाई के अंदर तेल डाल देंगे इसे गरम होने देंगे तेल हमारा गरम हो चुका है तो हम कडाई के अंदर और तेल के अंदर एक एक तोरी को इस तरीके से लगा देंगे मैंने तो हम अब सारी तोरी को पढ़ाई में लगा देंगे इन तुरिक के से एक लेयर ऊपर में हम रखेंगे हम इसे 5 मिनट लिए ढग देंगे और आज को मीडियम रखेंगे उन तोरी को चेक कर लेते हैं और सारी प्लती दि जबहने हैं कि तो में खिक भाल को फ़िज़ कौण पिलटेते हैं है अब शेष्ट ढख देंगे और 20 तीन मिनट बाद इसे फिज़ चेक करेंगे और विवृ पिलटे आप कर लेंगे तोरब के नियुए होस्य करते हैं सब्सस्जां करते हैं कि बार की से मिक्स कर लेइंगे हो और मैंने दो मिनिट में तीन एक चला प्रिक धुम दुऑ की बढ़नाएं अधर ऐसे काट दूऑ पसंद दो पर रहसा है जो लोग नहीं रहते है वो भी इसे गूती पसंद करेंगे 주player और हमारी इस्टेब्ड तोरी बनकर त्यार हो गई है बहुती तेश्टी बनी है आप इसे रोटी पराठे या पूरी के साथ खाईए चावल के साथ भी से खा सकते हैं बहुत अच्छी लगती खाने में तो इस तरीके से आप भरवत तोरी बनाईए अगर आपको मेरी रेस्प और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना फिरकुल न भूले तो फिर मिलेंगे एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए धैन्यवाद